हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A15 phone में आप लोग वॉल्यूम को कैसे एडजस्ट कर सकते हो without volume button पे क्लिक किए। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको volume adjust करना है, मतलब इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करना है, लेकिन यहाँ पर आपका जो volume button है वो ख़राब हो चुका है, तो कैसे आप लोग जो वॉल्यूम को ईजिली इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हो गाइस without volume button पे क्लिक किए। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है आप लोगों को अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का, तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी का, तो इस इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा असिस्टेंट मेन्यू का, तो इस असिस्टेंट मेनू को हमें ऑन करना है। देख सकते हैं ऑफ है। ऑन करने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही नीचे एक अलाउ का ऑप्शन आएगा, तो इस अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा और ऑन होते ही आपको यहाँ पर एक असिस्टेंट शॉर्टकट बटन देखने को मिलेगा, तो इस शॉर्टकट बटन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर एक वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वॉल्यूम पे क्लिक करके आप लोग वॉल्यूम को देख सकते हैं इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हो। और ये जो शॉर्टकट बटन है सभी एप्लीकेशन में काम करता है कि सभी एप्लीकेशन में ये शो हो जाएगा और आप लोग वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A15 phone में आप लोग वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो without volume button पे क्लिक किए। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।